हेलो, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। आज हम बात करेंगे तालिबान का नया morality law यानी नया नैतिकता लॉ के बारे में। इसमें हम क्या बात करेंगे, इसमें एक्चुअली बात करेंगे हम कि यह किस तरह अफगान वोमेन को प्रभावित करता है यह नैतिकता लॉ। अब यह Afghanistan के में लॉ बना तो हम लोग इतना क्यों प्रभावित हो रहे हैं, अभी हम पढ़ रहे हैं, स्टडी कर रहे हैं, क्योंकि Afghanistan का स्थिति यह है, देखिए पाकिस्तान के बाद ये है, पाकिस्तान में यहाँ पे हमारा जम्मू कश्मीर है, ये रहा जो पाकिस्तान ऑक्यूपाई जम्मू कश्मीर है, यहाँ पर पाकिस्तान का अपना एडमिनिस्ट्रेटर काम करता है, है ना। अब यह जो Afghanistan जो डूरंड लाइन से घिरा हुआ है, इससे पहले यानी 2021 से पहले यहाँ पे यूएस के देखरेख में चुना हुई सरकार था, तो यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने के लिए हमने बहुत पैसा दिया है यहाँ पे, है ना, सरकार को। तो यह जो हमारा जो नेबर ही बोलेंगे इसको, पड़ोसी ही बोलेंगे, इमीडिएट नेबर नहीं है लेकिन पड़ोसी, यहाँ पे अगर कोई घटना होता है तो उसका डायरेक्ट और इनडायरेक्ट इंपैक्ट हमारे इंडिया पे पड़ेगा। इसीलिए हम इसको अभी हम अध्ययन करने जा रहे हैं, स्टडी करने जा रहे हैं और इंटरनेशनल रिलेशन में भी हमारा यह बहुत फायदा करेगा। अब जो यह morality law है यानी यह जो नैतिकता नियम है, यह केवल ऐसी बात नहीं है कि केवल महिलाओं को ही प्रभावित कर रहा है या महिलाओं के लिए ही यह लॉ बनाया गया। यह लॉ Afghanistan के पूरे सोसाइटी को कुछ ना कुछ प्रतिबंध करता है, यानी उसको लिमिट में लाने के लिए यह लॉ बनाया गया है। अब इस लॉ में हम देखेंगे कि एक्चुअली यह लॉ है क्या, और दूसरी बात देखेंगे कुछ इसका की पॉइंट देखेंगे, उसके बाद में देखेंगे क्या Afghanistan की स्थिति शुरू से ही ऐसा ही रहा है, है ना। उसके बाद में देखेंगे कुछ इंटरनेशनल कम्युनिटी का जो इस पे कमेंट क्या है, मेनली यूएन का संस्था का देखेंगे, पॉलिटिकल चीज हम नहीं देखेंगे। क्लियर? चलिए शुरू करते हैं न्यूज से। तालिबान का न्यू लॉ, वहां पे तालिबान अभी शासन कर रहे हैं Afghanistan में 2021 से। उन्होंने एक लॉ पारित कर दिया जिसका नाम है propagation of virtue and prevention of vice, मतलब कि सदाचार का प्रचार और बुराई पर रोकथाम। Propagation of virtue and prevention of vice. यह क्या है? यह एक लॉ एक बड़ा महत्वपूर्ण स्टेज स्टेप माना जा रहा है Afghanistan में Sharia law को इंप्लीमेंट करने का, स्ट्रिक्ट इंटरप्रिटेशन, या जो Sharia law है इन लोगों का अपना रिलीजियस लॉ है मुस्लिम का, उसका यह इंटरप्रिटेशन करता है स्ट्रिक्ट, कठोर। और दूसरी बात कि हम बता चुके हैं कि यह लॉ ऐसी बात नहीं कि केवल रेस्ट्रिक्शन यानी प्रतिबंध केवल वोमेन पे ही लगाता है, बिल्कुल नहीं। यह लॉ पूरे सोसाइटी पे, Afghan society पे लागू होता है। यह है लॉ जिसको नाम दिया गया propagation of virtue and prevention of vice, means Hindi में बोले तो सदाचार का विस्तार यानी प्रचार और बुराई पे रोकथाम। यह पूरे सोसाइटी, होल सोसाइटी के लिए लॉ बनाया गया। अब हम देखते हैं कि इस लॉ में क्या बताया गया है, है ना। क्योंकि सोसाइटी में वुमेन का रोल बड़ा बहुत इंपॉर्टेंट होता है। सोसाइटी वुमेन से ही बनता है, महिलाओं से ही बनता है, है ना। उसमें एक बहुत बड़ी भागीदारी होती है वुमेन की। तो हम यहाँ पे देखेंगे कि एक्चुअली यह जो कोड है, यह जो लॉ है, वुमेन को कैसे प्रभावित करती है। इसके साथ साथ थोड़ा सा मेन का भी हम देख लेंगे, मीन मीन्स की पॉइंट यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे, कहने का मतलब यही है। चलिए, यह लॉ क्या कहता है? यह लॉ 114 पेज का डॉक्यूमेंट है। यह पब्लिश हो चुका है तालिबान का ऑफिशियल गजट में, और यह जो इंटरप्रिटेशन करता है Sharia law की, यानी Sharia law पे आधारित है, उसी का एक प्रकार का व्याख्या समझिए। इसमें सबसे पहले हम वुमेन ड्रेस यानी महिलाओं के पोशाक और उनके व्यवहार को प्रतिबंध करता है। मीन्स महिलाएं फुल बॉडी यानी पूरे शरीर इंक्लूडिंग फेस को भी, चेहरा को भी ढक के रखेंगी। कब? जब वह किसी अनरिलेटेड यानी असंबंधित मेन और कोई नॉन मुस्लिम वोमेन के साथ हो। अगर ऐसा नहीं करती है, ऐसा करना से उनको टेम्पटेशन यानी प्रलोभन से उनको बचाव मिलेगा, ऐसा उनको करना पड़ेगा, यानी फुल बॉडी फेस को इंक्लूडिंग। कब? जब कोई अनरिलेटेड मैन हो। अब हस्बैंड के साथ हो तो ऐसा नहीं कर सकती है, कोई ब्लड रिलेशन उनका भाई बहन हो तो ऐसा नहीं कर सकती है, लेकिन कोई अनरिलेटेड मैन है तो उनके सामने, और कोई अगर वुमेन भी है लेकिन वह नॉन मुस्लिम है तो उनके सामने उनको फुल बॉडी और फेस को कवर करना पड़ेगा। इसके अलावा महिलाओं को किसी तरह का गाना गाना, किसी तरह का उच्चारण करना, रिसाइटिंग करना, यह मना किया गया। इसे औराह माना गया है, यानी इंटीमेट माना गया है, इसको इसको इंटीमेट माना गया है, है ना। तो औराह या एक अपराध है इस्लाम के अनुसार, जिसमें जो अतरंग होते हैं उनको नहीं दिखाना होता है, ना, इंटीमेशन इसको माना जाता है। इसके अलावे अनरिलेटेड मेन और वोमेन, कोई भी अनरिलेटेड जो मेन है और वोमेन है, कोई इनके बीच में अगर रिलेशन नहीं है या कोई ब्लड रिलेशन नहीं है तो इनको एक दूसरे के तरफ देखने को भी मना किया गया है, फॉरबिडन किया गया है, है ना। ये हो गया वोमेन का ड्रेस और बिहेवियर को गाइड करने वाला इस लॉ में लिखा गया है। जो फेस को कवर करना है, सिंगिंग चैंटिंग पे मना है, और अनरिलेटेड जो असंबंधित है उनको वोमेन एंड वोमेन को एक दूसरे की तरफ देखने पे भी मना किया गया है इस लॉ में। क्लियर। इसके अलावा कुछ मेन के बारे में भी बात किया गया है, उनको पूरा एकदम दाढ़ी रखना अनिवार्य बताया गया है, और उनको वेस्टर्न स्टाइल का कपड़े पहनने को भी मना किया गया है, जैसे वो नेक टाई नहीं पहन सकते हैं या वेस्टर्न स्टाइल का हेयर कट नहीं कटा सकते हैं। शुरू में बताया हूं कि पूरे सोसाइटी पे यह इम्प्लीमेंट होता है, इसलिए केवल वुमेन नहीं मेन पे भी यह रिस्ट्रिक्शन है कि उनको दाढ़ी रखना पड़ेगा और उनको वेस्टर्न स्टाइल से बचना पड़ेगा। और इन सारे चीजों को और भी बहुत सारे सोसाइटी के लिए, सोसाइटी में और सी बहुत सारे चीजें हैं जिन पे यह लॉ इंप्लीमेंट होता है। अब इस लॉ को इंप्लीमेंट कराने के लिए एक morality police यानी नैतिकता पुलिस की भी व्यवस्था किया गया है, जिसका नाम है Muhtasib.
और मुहतासिब को यह अधिकार दिया गया है कि इस लॉ को लागू करे, और अगर कोई इस लॉ का फॉलो नहीं करता है तो उसमें पनिशमेंट की भी व्यवस्था दिया गया है जो मुहतासिब करेंगे। इसके अलावा मुहतासिब का एक और काम है कि वह इंडिविजुअल को प्रेरित करेंगे या मजबूर करेंगे कि इस्लाम इस्लामिक सिंबल के प्रति वह आदर प्रदर्शित करे, यानी रिस्पेक्ट प्रदर्शित करे। क्लियर? तो यह हो गया morality police मोहतासिब। ये इसको मोहतासिब ही सारे रूल को, जितने भी प्रतिबंध है, जितने भी रेगुलेशन है, उसको लागू कराने का ऑथराइज किया गया है। क्लियर? अब सवाल उठता है कि इस तरह का आज हम 2024 खत्म हो रहा है, इस युग में जी रहे हैं, क्या यह लॉ जो Afghanistan में लागू हुआ है, क्या यह हमेशा Afghanistan में इस तरह का लॉ था, है ना? यानी क्या यह नया डेवलपमेंट है Afghanistan के, के लिए? नहीं, बिल्कुल नहीं। जब अर्ली मॉडर्नाइजेशन हो रहा था, जब लोग आधुनिक बन रहे थे 1920 के करीब में, क्लियर, उस समय Afghanistan जो है वह वुमेन को वोट देने का अधिकार दिया था 1919 में। यानी 1919 के बी उन्नीस सौ मीन्स जो वेस्टर्न कल्चर में जो मॉडर्नाइजेशन हो आया था उससे पहले Afghanistan के लोगों को वोट देने का अधिकार दिया गया था 1920 में। इसके अलावा जब 1960 से 80 के बीच में तो वोमेन यानी महिलाओं के अधिकार के लिए एक वोमेन जो है पार्टिसिपेशन करने लगे पब्लिक लाइफ में, जो पार्टिकुलरली अर्बन एरिया में था यार एक्चुअली, जो मिनिस्टर भी बने, जज भी बने, डॉक्टर भी बने, डिप्लोमेट्स बने, इंटरटेनर भी बने, ये सारे चीज 1960 और 80 के दशक में वहां पर महिलाओं का बहुत अधिकार दिया गया था। डॉक्टर भी बनती थी, जज भी बनती थी, है ना। लेकिन जब 1996 में पहली बार, छियानवे से 2001 में तालिबान सरकार वहां पे आया, तब पहली बार वहां पे Sharia law को लागू किया गया, इम्पोज किया गया, है ना, दो हज़ार, 2001 तक। उसके बाद में तो वहां पे यूएसए के देखरेख में चुनी हुई सरकार आया तो थोड़ा सा उसमें ढीलापन आया, इतना स्ट्रिक्ट नहीं था। लेकिन फिर जब तालिबान रिटर्न हुआ है 2021 के बाद में, तब लोगों को, इंटरनेशनल कम्युनिटी को यह उम्मीद था कि वहां पे कुछ मॉडरेट स्टैंड यानी उदारवादी स्टैंड अपनाएंगे, लेकिन अब देखिए इन्होंने इस तरह का लॉ पारित कर दिया है। क्लियर? तो यह नया डेवलपमेंट नहीं है, या इससे पहले भी दो उन्नीस सौ छियानवे से 2001 में भी इस तरह का लॉ था, लेकिन उससे पहले वहाँ की, वहाँ पे वुमेन के राइट के लिए बहुत आ, काम किया गया था और वुमेन को बहुत राइट भी दिए गए थे, अधिकार भी दिए गए थे। अब हम आते हैं कि यह जो लॉ है या जो विभिन्न जो कम्युनिटी हमारे इंटरनेशनल कम्युनिटी है, उनका क्या विचार है इस लॉ के बारे में। अब पॉलिटिकल नहीं, हम थोड़ा सा यूएन का देखेंगे और अपना इंडिया का देखेंगे, ठीक।
क्या रिस्पॉन्स है या इंटरनेशनल कम्युनिटी का? तो बहुत सारे कंट्री के बहुत सारे लीडर ने अपना कमेंट दिया, लेकिन मेनली जो हम लोग पढ़ रहे हैं यूनाइटेड नेशन का, यूनाइटेड नेशन जो है तुरंत इस लॉ को अस्वीकार किया और उनका जो UN Women है, यूनाइटेड नेशन में एक UN Women है जो कि वोमेन से रिलेटेड पूरे विश्व का स्थिति को देखती है, देखता है, है ना, उन्होंने इसको दमनकारी बताया UN Women, यह लॉ ऑपरेसिव है, दमनकारी है। इसके अलावा यूएन हाई कमिश्नर उच्चायुक्त जो ह्यूमन राइट्स के हैं, मानव अधिकार के, उन्होंने इसको असहनीय लॉ को बताया और बोला कि इस लॉ को तुरंत खत्म होना चाहिए, रिपील्ड होना चाहिए। हालांकि इंडिया की बात करें तो इंडिया का अभी तालिबान के साथ हमारा कोई डिप्लोमेटिक रिलेशन नहीं है, कोई ऑफिशियल डिप्लोमेटिक रिलेशन नहीं है, लेकिन फिर भी हमारा, हम लोग कंसर्न यहाँ पे बताएं, Indian ministry of external affairs विदेश मंत्रालय ने अपने पोजीशन को फिर दोहराया है कि इंडिया हमेशा वुमेन्स के माने महिलाओं के एजुकेशन जो अफगानिस्तान में होना चाहिए इसको हमेशा सपोर्ट करता है और वह इंक्लूसिव और रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट को है, कोई भी इंक्लूसिव और रिप्रेजेंटेटिव गवर्नमेंट की यह जरूरत है, है ना। और women right particularly in education हमेशा से इंडिया ने इसको सपोर्ट किया है। इसमें बताया गया इस लॉ में कि एक खास सीमा तक ही महिलाएं पढ़ सकती है, जैसे सिक्स सेवन स्टैंडर्ड तक। पूरा मैं लॉ पढ़ा हूँ तो उसमें ये सब दिया गया। यानी मोटा मोटी सोसाइटी जो बिल्डअप होता है इसमें महिलाओं का बहुत बड़ा रोल होता है, तो या पूरे सोसाइटी पे लगाया गया है तो बहुत बड़ा रोल होता है, तो बहुत बड़ा प्रतिबंध भी महिलाओं पे ही लगाया गया इस लॉ के माध्यम से। Clear? So this is all about the Taliban का नया नैतिकता नियम के बारे में आप लोग देख लिए। इसका पीडीएफ हमारे टेलीग्राम चैनल TiwariGeneralStudy से आपको मिल जाएगा, वहां से देख लीजिएगा, उसको भी ज्वाइन कर लेंगे। और अगर इंफॉर्मेटिव लगा है, कुछ सीखें, चूंकि या, या इंटरनेशनल रिलेशन के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज इसको लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करेंगे। और कोई अगर डाउट हो तो कमेंट जरूर कीजिएगा। So thank you, have a good day and happy learning. Thank you very much.